आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं, तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं, रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक्षाएं लेने क कोई आवश्यक्ता नहीं है साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं यह सब माया वैब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको ध व्यवसाए बन गया है यह साबित करके की शिक्षा केवल एक व्यवसाए नहीं है अपने कोशल को साबित करें बहतर आए प्रापत करें अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आय अर्जित करें अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाए प्रशन एक कौन उप्योग कर सकता है mytutor.com दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है फिर आपके छातर एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे online tuition क्लास लेने के लिए आपको एक website बनानी होगी यह बहुत महेंगा है लेकिन सामान्य शिक्षक इस website के माध्यम से बहुत ही कम लागत में tuition ले सकते हैं प्रोबोटिक्स क्लास क्या है प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं है जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती है वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाए इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाएं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाएं देने के लिए किया जा सकता है शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है देखें माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस्सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय जै से सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं, शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं, फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमिंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित कर करने के विकल्प हैं, क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वैब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल क माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है जी हां बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्रा होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा मत भूलो यदि आप एक शिक्षक हैं तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक छ से प्रापत करें, अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करन करें. पहले इस फॉर्म को भरें, नियम और शर्क्ने स्वीकार करें, रजिस्टर पर ख्लेक करें, अपने मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोले, सक्रिय लिंक पर क्लेक करें मेंबर लॉगिन का चयन करने के बाद अपना मेल आईडी और पास्वर्ड दर्ज करें और फिर लॉगिन करें यह आग गूगल के साथ लॉगिन चुने देमो अब तैयार है अपनी प्रोफाइल संपादित करें यह विडियो देखें अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है खृप्या यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं पार्थ्यक्रम असी मित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असी मित चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्टर करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं पाठ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है एक बार शिक्षक बंजी क्रित हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें इस पर हर जगह विडियो होंगे आए इन विडियो को और पाठ्यक्रम की सूची बनाएं मैं एक छात्र हूँ क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा नहीं यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्थ है छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ पाठ्यक्रम का नाम शिक्षंविशय संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें यहां अपना मोबायल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें स्थान दर्ज करें और खोजें अब आप चयानित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें, वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें, अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता, वाट्सेप नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं, यहां आप सीधे शिक पत्रिकर टुषन की जानकारी मांग सकते हैं, लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं, तो आपको पंजी करन या लॉगन करने की आवश्चता है, एक रजिस्टर क्या है? लॉगन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पेहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा, यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा, मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें, यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे, सबसे पहले, छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा, इन सभी फॉर्म को भरें, आपके मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें, एक्टिवेट लिंक पर ख्ल अपनी मेल आईडी और पासवर्ट से लॉग इन करें, या गूगल के साथ लॉग इन का चैन करें, उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है, इसके लिए यहां खोजें, बेहर एक्टिवेशन मेल लोग्पिवेश से लिझाइकर का खोजें. झाल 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 झाल